अंकल अंकल, क्या है?
हाँ तुझे क्या साले?
अरे नहीं मतलब क्या रखा है?
वही तो बेटा, नाम में कुछ नहीं रखा है, आदमी साफ़ सुथरा होना चाहिए।
आए।
बैंगन चाहिए? तो क्या चाहिए बोलना, लाइन लगी है पीछे लंबी।
सुना है कचौरी बेचते हो आप?
सुनी सुनाई बातों पर यकीन नहीं करते, चना कचौरी बेचते हैं।
तो वही बोला मैंने।
तुम्हारी कचौरी में वो स्वाद नहीं आया।
मैं बेचता ही नहीं हूँ।
बेच भी नहीं सकता हर कोई, टैलेंट निकालना पड़ता है उसके लिए।
ये नाभि में से जो रुई निकाल रहे हो, इसका नाम टैलेंट रखा है क्या?
अबे धंधे का टाइम है, टाइम पास मत कर, क्या चाहिए बोल, वरना कर दूँगा होल।
इधर ही करते हो सीधे धंधा।
मदर, खानी है या पैक कर दूँ?
चना कचौरी चना कचौरी। खानी है, पैक कर दो।
जोक मारने आया या कचौरी लेने?
दोनों।
दस हज़ार लगेंगे।
दस हज़ार? हलवाई रणवीर बराड़ रखा है क्या?
ये जो मेरा खूबसूरत सा थोबड़ा देख के यूट्यूब में डाल के लाख रुपए कमाएगा, उसमें से अपना हिस्सा मांग रहा हूँ।
आपका थोड़ा दिखा के एक लाख गाली मिलेगी, उसमें से चाहे पूरा हिस्सा ले लेना।
गाली गाली क्यों देते हैं लोग? मैं कौन सा गंदा हूँ?
और भाई मैं एनिमेटर नहीं हूँ, इवन मैं यूट्यूबर ही नहीं हूँ, इवन मैं साला इंसान ही नहीं हूँ। शर्म नहीं आई आपको ये सब बोलते हुए?
शर्म महँगी होती है बेटा, गरीब आदमी अफोर्ड नहीं कर सकता।
कितने की है?
अभी तो बोला तुझ जैसा गरीब अफोर्ड नहीं कर सकता।
अबे कचौरी कितने की है?
सौ रुपए की प्लेट।
बिना प्लेट के दे दो फिर।
आगे कर हाथ में लेके सीधा मुँह में डाल देता हूँ।
पर मैं तो कचौरी ही खाने आया था।
छोटू, धनिया खत्म हो गया है, फ्रेश पकड़ के लेके आ। हाँ बोलो, कितनी प्लेट दूँ?
महँगा है अभी भी।
फ्री में तो बेटा सिर्फ़ माँ के हाथ का मिलता है।
ये जाकिर खान को भी चुटकुले आप ही लिख के देते हो।
अच्छा।
बैठने के लिए नहीं पूछोगे?
आजा बैठ मेरी जांगा पे।
पैसे कितने कमा लेते हो?
जब खुद कमाने लग जाएगा ना तो दुकानों से इधर उधर से पूछना बंद कर देगा।
सच बताऊँ तो ये कचौरी देख के ना मेरा मन नहीं कर रहा। इससे साफ़ तो कबूतर की टट्टी होती है।
तो वो खा ले जाके।
जो ग्राहक की इज़्ज़त नहीं ना करता, उनको रात को घर जाते वक्त दिल का दौरा पड़ जाता है और नाली में गिर के मर जाते हैं मादरफोड़।
हमारे मोहल्ले की नालियाँ ढकी हुई हैं।
लगता नहीं आपके कपड़ों को देख के।
अबे तू जज मत बन, ऑर्डर दे।
ले दिया ऑर्डर, नहा के आ।
अबे जानवर नहाते हैं, शेर नहीं नहाता।
शेर भी जानवर ही होता है, बिहार के टोपर।
ओए, ज़्यादा मत बोल तू।
कितना गंदा लगता है साले तू बात करते वक्त। बोल ही क्यों रहा है तू भाई ऐसी शक्ल के साथ?
तेरी शकल तू बड़ा टॉम क्रूज है, साला वड़ा पाव में फेयर हैंडसम क्रीम डाल के खाने वाला।
अपनी कहानी ना बताओ। आपको ना मैं एक ऐसी चीज़ बताता हूँ जिसके बारे में आपने कभी नहीं सुना होगा।
कौन सी चीज़?
नहाना। सुना है कभी?
अबे क्या दिक्कत है साले तुझे मेरे बाथरूम में आके नहा लेना मेरे साथ। देख ले रोज कितने हफ्तों बाद नहाता हूँ कितनी ज़ोर ज़ोर से।
टट्टी करके हाथ धोते हो?
नहीं, पत्तों से साफ़ कर लेता हूँ, छोटू पत्तों में डाल के कचौरी दे इसको, और वो भी सीधा मुँह में।
आपको एक बिज़नेस एडवाइस दूँ, ऐसे खाने के साथ लाइफ इंश्योरेंस भी बेचनी शुरू कर दो।
टेंशन ना ले, बंदरों की आबादी इतनी जल्दी लुप्त होने वाली नहीं है।
ऐसा खाना बंदर भी ना खाएँ।
ओए, मेरे खाने की इज़्ज़त कर, खून पसीने की मेहनत से बनाए ये।
खून तो नहीं पता, लेकिन पसीने की मेहनत से ज़रूर बना होगा। आप ना टैटू बनवा लो।
कहा?
आप नाभि के ऊपर लिखवा लो एंटी हाइजेनिक।
तुम भी टैटू बना लो, माथे के ऊपर लिखवा लो चूती।
कहाँ? नमक कौन सा इस्तेमाल करते हो?
सेंधा नमक।
तू थोड़ा सा चिटकोरा है क्या?
तू थोड़ा सा बैन का पकौड़ा है क्या?
एक बात बताओ, अगर ऊपर से छिपकली गिर जाए तो क्या करते हो?
कुकिंग।
सच बताऊँ यार, कचौरी से तो मेरा मन भर गया। अगर मुझे सिर्फ़ चने लेने हो तो?
ले ले पीछे बोरी भरी पड़ी है।
थोड़ा ना वाक्य में गैप दे के बोला करो।
छोटू, ये डस्टबिन में डाल दे।
दुकान का नाम डस्टबिन रखा है क्या?
साले इतनी परेशानी है तो खड़ा क्यों यहाँ पे?
भूख ना लगी होती ना मुझे, कसम से मूत के चला जाता यहाँ पे।
खाने की इज़्ज़त करते हैं।
और जो तूने खाने का चीर हरण कर रखा है, इसकी सजा तुझे कहाँ से दिलवाए?
अबे तू इंग्लैंड से है, थोड़ा बहुत तो डस्ट रहेगा ही ना।
थोड़ा बहुत डस्ट, मेरा तो उल्टी करने का मन कर रहा है भाई।
तुम्हारा सिर्फ़ मन कर रहा है? मेरा तो अरे वाह, कौन सी ब्रीड है?
लेब्राडोर लग रही है।
और कुत्ते की?
मादर कचौरी देख के लगता नहीं है बिकती होगी।
अच्छा बिना नाम सुने तो यहाँ पे आ गया।
ये चने तेल में बनाए हैं या ग्रीस में?
ये ले खा के देख ले, और ठंडे ना करियो, फ्रेश खाइयो, तभी मज़ा आएगा।
फ्रेश देगा तो खाऊँगा ना।
ऐसा मत बोल, रेटो टाइप बुरा मान जाएगा।
लगा क्या है इस पे?
शर्त लगे इस पे अगर तुम खा के दिखा दे तो।
इसको मीठी चटनी के साथ खा सकते हैं?
मेरी ओर से कोलगेट लगा के खा ले।
अगर इसको खाने के बाद मेरे टेस्ट बड्स डैमेज हो गए तो?
तो पैसे वापस। कैसी लगी?
वाह, हियात, पैसे वापस कर।
देखा? है है कौन तू? चल भाग।